हेलो फ्रेंड्स, आज हम Pizza Puff बनाएंगे। Pizza Puff में हम बहुत सारी अलग अलग सब्जियां और मोज़रेला चीज़ यूज़ करेंगे। यंग जनरेशन और बच्चे इसे खाना ज़्यादा पसंद करते हैं, तो फिर चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
Subscribe and press the bell icon to never miss the video from the Easy Food Recipe.
Pizza puff बनाने के लिए मैंने यहाँ पर हाफ कप बारीक कटा हुआ ग्रीन कैप्सिकम लिया है और इसके साथ हाफ कप बारीक कटा हुआ yellow capsicum, one fourth cup बारीक कटा हुआ रेड कैप्सिकम, दो मीडियम प्याज को इस तरह से बारीक काट लिया है, हाफ कप बारीक कटे हुए टमाटर, half cup fresh sweet corn के दाने लिए हैं और इसे पानी में नमक डालकर बॉईल कर लिया है, हाफ कप हरे मटर के दाने लिए हैं और इसे भी नॉर्मल बॉईल कर लिया है, एक कप ग्रेट किया हुआ mozzarella cheese, half teaspoon black pepper powder, एक टीस्पून सीजनिंग ओरेगानो, एक टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स और एक टीस्पून Garlic Powder लिया है। तीन टेबलस्पून जितना Pizza Sauce लिया है और ये Homemade Pizza Sauce है और इसकी recipe की लिंक आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और recipe के एंड में देख सकते हैं। Pizza Puff के ऊपर के लेयर का आटा लगाने के लिए दो कप मैदा, ऑयल और नमक स्वाद अनुसार और बेकिंग पाउडर। अब सबसे पहले Pizza Puff के लिए आटा लगाकर रेडी करेंगे। तो एक बड़े बाउल में मैदा निकाल लेंगे, उसमें हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और एक टीस्पून नमक ऐड करके उसे मैदा के साथ अच्छे से मिला लेंगे। अब उसमें मोन के लिए चार टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और उसे मैदा के साथ अच्छे से मिला लेंगे। आटा लगकर रेडी हो चुका है, तो आटे को ढककर सेट होने के लिए रखेंगे। अब दूसरी ओर हम Pizza Puff के लिए स्टफिंग रेडी करेंगे। तो गैस ऑन करके एक फ्राई पैन को गैस की आंच पर रखेंगे। उसमें एक टेबलस्पून जितना ऑयल डालेंगे। गैस की आंच लो से मीडियम रखनी है। अब इसमें बारीक कटा प्याज डालेंगे और उसे ऑयल के साथ मिलाकर हल्का सा भूनेंगे। अब इसमें बारीक कटे हुए ग्रीन, येलो और रेड कैप्सिकम ऐड करके मिला लेंगे। सब्जियों में हमें लगातार स्पून से चलाते रहना है। बारीक कटे टमाटर ऐड करके मिला लेंगे। सारी सब्जियों को हल्का सा सौटे करेंगे। अब इसमें स्वीट कॉर्न के दाने, हरे मटर के दाने, garlic powder, black pepper powder, oregano और रेड चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। अब साथ में एक टीस्पून नमक ऐड करके सारी चीज़ों को मिला लेंगे। अब इसमें Pizza Sauce ऐड करेंगे। गैस की फ्लेम लो करके सब्जियों को Pizza Sauce के साथ अच्छे से मिला लेंगे। Half teaspoon sugar add करके मिला लेंगे।
पिज़्ज़ा पफ के लिए स्टफिंग रेडी हो चुका है तो गैस की फ्लेम ऑफ करेंगे। स्टफिंग को एक डिश में निकाल लेंगे और उसमें मोज़रेला चीज़ ऐड करके मिला लेंगे। स्टफिंग रेडी हो चुका है तो अब इसे आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रखेंगे ताकि ये ठंडा होकर अच्छे से सेट हो जाए। आधे घंटे के बाद स्टफिंग को फ्रीज़र में से निकाल लेंगे। और पिज़्ज़ा पफ का आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है तो आटे को एक बार फिर मसल लेंगे और उसमें से पिज़्ज़ा पफ की रोटी के लिए गोले बनाएंगे। रोटी बेलने के लिए चकला और बेलन लेंगे। चकले के ऊपर आटे की एक लोई रखेंगे और उसमें से पराठे के जैसी मोटी रोटी बेलकर रेडी करेंगे। रोटी बेलकर रेडी हो चुकी है। रोटी को पिज़्ज़ा कटर की मदद से स्क्वायर शेप में काट कर रेडी करेंगे। अब इसमें से एक जैसे चार पीस करेंगे। अब चारों पीस के किनारों के ऊपर पानी लगाएंगे। अब इसमें से दो पीस के ऊपर एक एक टेबल स्पून जितना स्टफिंग रखेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से हम रोटी के पीस के ऊपर स्टफिंग रखेंगे। अब स्टफिंग वाली रोटी के ऊपर दूसरा रोटी का पीस उल्टा करके रखेंगे। अब दोनों पीस के किनारों को उंगली से प्रेस करते हुए एक दूसरे के साथ जोड़ेंगे। अब एक फॉर्क की मदद से पफ के किनारों के ऊपर प्रेस करते हुए इस तरह से डिज़ाइन बनाएंगे। इस तरह से दोनों रोटी के किनारे एक दूसरे के साथ अच्छे से जुड़ जाएगी और डिज़ाइन भी बन जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरह से हमने पिज़्ज़ा पफ बनाकर रेडी कर लिया है। इसी तरह से रोटी बेलकर उसे स्क्वायर शेप में काटकर उसमें से पिज़्ज़ा पफ बनाकर रेडी करेंगे। इतने पिज़्ज़ा पफ हमने रेडी कर लिए हैं तो अब इसे फ्राई करेंगे। तेल गर्म हो चुका है तो अब इसमें हल्के से पिज़्ज़ा पफ फ्राई करने के लिए रखेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम से लो रखकर पिज़्ज़ा पफ को हल्के से गोल्डन कलर के फ्राई करेंगे। पिज़्ज़ा पफ को पलटा पलटा कर दोनों ओर से हल्के से गोल्डन कलर के फ्राई करेंगे। पिज़्ज़ा पफ फ्राई हो चुका है तो अब इसे ऑयल में से निकाल कर पेपर नैपकिन पर रखेंगे और इसी तरह से सारे पिज़्ज़ा पफ बनाएंगे और उसे फ्राई करके रेडी करेंगे। पिज़्ज़ा पफ बनकर रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं पिज़्ज़ा पफ दिखने में भी बहुत सुंदर है और इसका अंदर का मावा भी बहुत ही टेस्टी बना है। पिज़्ज़ा पफ के ऊपर का लेयर बिल्कुल क्रिस्पी बना है। आप देख सकते हैं पिज़्ज़ा पफ में चीज़ बिल्कुल मेल्ट हो चुका है और अंदर स्टफिंग भी पूरी तरह से भरा हुआ है। इस तरह से पिज़्ज़ा पफ बनाकर हम पार्टी में स्टार्टर के रूप में परोस सकते हैं और इसे बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो आप इस recipe को एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिए और अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आई है तो आप मेरी recipe को लाइक और शेयर कीजिए और इस तरह से मेरी अगली recipe देखने के लिए मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए।